हलो गाईज, वेलकम टू केम बूश्ट अगेन, तो आज हम डिसकस करने वाले हैं सोलिड स्टेट का लेक्चे नमबर फाइव, जिसमें हम बेसिकली कवर करेंगे एलिमेंट्स ओफ स्मिट्री को, वन बाई वन समझेंगे सेंट्र ओफ स्मिट्री क्या होती है, प्लेन ओफ स्म स्मिट्री, रोटेशन, रिफ्लेक्शन, एक्स ओफ स्मिट्री, बहुत ही मजदा लेक्चर होने जा रहा है, तो चलिए लेक्चर को बिना टाइम वेश्ट की स्टार्ट करते हैं, तो चलिए डियर स्टुडेंट्स, इससे पहले कि हम हमारे में टोपिक, यानि एलिमेंट्स स्मिट्री पर चलें, वहाँ पर स्मिट्री ऑपरेशन्स ऑफ स्मिट्री जैसे वर्ड यूज हो रहे होंगे, तो उनके बारे में नोलेज होना आपके लिए ज़रूरी है, तो चलिए अंडिस्टैंड करते हैं, बिसेकली स्मिट्री हमारे पास इंट्रफेशल एंगल्स की तरहां another property है crystal की, और हम स्मिट्री को explain करते हैं on the basis of elements of स्मिट्री and स्मिट्री ऑपरेशन्स, स्मिट्री ऑपरेशन्स को हम यहाँ समझेंगे और elements of स्मिट्री को हम preceding segments में देखेंगे, तो आईए पहले read करते हैं, then मैं आपको explain करता हूँ, दा स्मिट्री operation like rotation, reflection, inversion, etc. is an operation performed around a line, plane और a point on a body, such that it brings the same or similar appearance of the body after the operation, यानि symmetric operation, वो operation जो हम perform करें around a line, plane और a point on a body, कुछ इस तरीके से कि operation के बाद हमारे पास similar appearance appear हो body की, यही बात हमने यहाँ समझाने की कोशिश की है, वो operation of rotation भी हो सकती है, reflection भी हो सकती है, inversion भी हो सकती है, इन सभी terms से अप आने वाले segments में बहुत ही familiar हो जाएंगे, for the timing इतना समझे, example देखिए, अब देखिए, यह है हमारे पास कोई भी body, जिस तरीके से हमने यहाँ बात की है, performed around a line plane और a point on a body, अब यह body है, अब हम जो symmetry operation है, वो ले रहे हैं rotation को, और वो carried out हो रहा है along a line, यह cube है और यह कुछ इस तरीके से line है, अब इसके around हमने symmetry operation किया, तो symmetry operation में specific rotation की, through 90 degree, तो हमारे पास operation के बाद, जो appearance आई है, वो similar है के नहीं dear, यही बात हमने यहाँ समझाने की कोशिश की है, इतना समझ लीजिए, आप इन basic चीज़ों को note करें, फिर हम चलते हैं हमारे main topic की तरफ, तो चलिए dear students, सबसे पहले हम समझते हैं elements of symmetry में, की आखिर हमारे पास symmetry element क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा dear, अगर हम बात करने किसी भी crystal में किसी geometrical entity की, बोले तो plane हो गया, line हो गया, या कोई point हो गया, जिसके respect में हम कोई symmetry operation carried out कर सके हैं, उससे हम बोलते हैं, symmetry element, यही बात हमने आपको यहां लिखवाई है, the geometrical entity, such a plane, line, और a point with respect to which a symmetry operation can be carried out, is called the symmetry element, अब basically, next question arise होता है हमारे पास, कि symmetry elements का use क्या है हमारे पास, basically हम symmetry elements का use करते हैं, crystal में symmetry को describe करने के लिए, और ऐसे हमारे पास many elements होते हैं, लेकिन यहां पर हम five elements of symmetry को पढ़ने वाले हैं, वो क्या कहा हैं, आईए उन्हें देखते हैं, सबसे पहला है plane of symmetry, second है center of inversion और center of symmetry, भी बोलते हैं हम इसे, third है axis of proper rotation, fourth है rotation reflection axis of symmetry, इसी तरीके से फिफ्थ है हमारे पास rotation inversion axis of symmetry, क्या होती है plane of symmetry, क्या होती है center of symmetry, वो हम आने वाले segments में बहुत ये अच्छे तरीके से देखने वाले हैं, आप ये basic information note कीजिए, फिर हम चलते हैं हमारे five elements of symmetry पर one by one, तो चलिए dear students, सबसे पहले हम समझेंगे plane of symmetry को, आईए definition read करते हैं, then मैं आपको explain करता हूँ, It is defined as an imaginary plane passing through the crystal, such that it divides the crystal into two parts in such a way that one part is the mirror image of the other, the plane of symmetry are therefore also called the mirror planes, कि हमारे पास plane of symmetry is nothing but an imaginary plane, जो crystal के through pass करता है, और कुछ इस तरीके से pass करता है, कि वो crystal को two parts में divide करता है, और जो two divided parts होते हैं, वो एक दूसरे के mirror image होते हैं, और इसी वज़े से हम plane of symmetry को mirror planes भी बोल देते हैं, यह यहाँ पर that है, then नहीं, तो यह थी हमारे पास plane of symmetry की basic सी definition, उसके बाद हम देखते हैं, plane of symmetry के types को, type 1 है rectangular planes of symmetry, क्या होती है rectangular plane of symmetry, आईए read करते हैं, these are the planes situated in the middle and parallel to the opposite faces, अब assume किजी हमारे पास एक cube है, अब यह देखिए, यह हमारे पास opposite faces हैं, तो इनके बीच में यह plane situated होते हैं, और parallel होते हैं opposite faces के, अब cube में हमारे पास कितने faces होते हैं, six faces, और opposite faces के कितने pair हो गए, three pair, किस तरीके से देखिए, एक यह आमने सामने वाला एक pair, एक इधर वाला, एक उससे पिछे वाला, दो pair, एक उपर निचे वाला, यानि तीन pair हो गए, और हर एक pair के बीच में एक plane exist कर रहा है, तो हमारे पास three pair में कितने planes होंगे, three planes exist करेंगे, हमने लिखा है, three such planes exist, यानि यहाँ पर हमारे पास three RPS है, यानि rectangular planes of symmetry, अब क्योंकि यह planes जो हैं, यह middle और parallel हैं, opposite faces के, और हमारे पास जो यह planes हैं, इनकी shape rectangular है, इसी वज़े से हम इने rectangular planes of symmetry भी बोल देते हैं, type two है, हमारे पास dear diagonal planes of symmetry, यह समझ आ गया, यह भी easily आ जाएगा, these are the planes touching the opposite edges, opposite edges यहाँ पर important word है, कि यह जो planes हैं, यह opposite edges को touch करते हैं, अब यह along diagonal लाई कर रहे हैं, तो इन्हें हम diagonal planes of symmetry भी बोलते हैं, क्योंकि के case में हमारे पास 12 edges होते हैं, यानि opposite edges के कितने pair हो गए, six pair, तो इसी तरीके से हमारे पास six such plane exist, यानि यहाँ पर six DPS हो जाएगी, hopefully clear हुआ होगा, आपको what is plane of symmetry, repeat कर लेते हैं, plane of symmetry is nothing, but a imaginary plane है, जो crystal से pass करता है, कुछ इस तरीके से, कि जो divided parts हैं, वो एक दूसरे के mirror images हो जाते हैं, और इने हम mirror planes भी बोलते हैं, उसके बाद हमने इसके type को समझा, एक होता है rectangular planes of symmetry, एक होता है diagonal planes of symmetry, उसका भी हमने basic introduction लेने की कोशिश की, कि किस तरीके से यहाँ पर three planes exist करते हैं, और यहाँ पर six planes exist करते हैं, 3D में visualize करेंगे तो थोड़ा और picture क्लियर होगा, तो आप इसे note कीजिए, फिर हम चलते हैं हमारी next element of symmetry पर, तो चलिए dear students, अब हम understand करेंगे center of symmetry को, आईए समझते हैं, center of symmetry basically dear हमारे पास एक imaginary point होता है within the crystal, कुछ इस तरीके से अगर हम कोई line उस point से पास करवाएं, तो वो crystal के opposite faces को intersect करेंगी equal distances पर, यही बात हमने यहाँ लिखी है, it is defined as an imaginary point within the crystal, such that any line passing through the point, intersects the opposite face of the crystal at equal distances, example से समझीए, अब मान लीजी यह हमारे पास वो imaginary point है, अब अगर इस से हम कोई line pass करवाएंगे, तो देखिए यह opposite faces को intersect कर रही है, और equal distances पर यह intersect करेंगी, इसी तरीके से यहाँ पर भी हर एक opposite faces को intersect करेंगी at equal distances, इस से हम center of inversion भी बोलते हैं, क्यों बोलते हैं center of inversion उसका reason जानिये, देखिए basically हमारे पास अगर हम crystal यह molecule को invert करें, through the center of symmetry, I repeat, अगर हम crystal और molecule को invert करें, through the center of symmetry, तो हमारे पास equivalent result मिलता है to the original, इसका मतलब हमारे पास जब हमने invert किया, और हमारे पास जो original था, उसमें से हमें अगर distinguish करना हो तो हम नहीं कर पाएंगे, यही बात हमने यहां लिखी है, it is also called center of inversion, because if the crystal or molecule is inverted through the center of symmetry, it gives result equivalent to the original, and hence distinguishable from the original one, indistinguishable लिखिएगा यहां पर, indistinguishable from the original one, क्योंकि देखिए हमारे पास यह, देखिए अगर यह वो point है, यानि यह imaginary point है center of symmetry, अगर इसके तुरूब molecule को invert करेंगे, तो हमारे पास जो result होगा, वो कुछ इसी तरीके से होगा, यानि हम original one से distinguish कर ही नहीं सकते, इसलिए हमने इसको center of inversion बोला, तो यह तो कहानी थी center of symmetry और center of inversion की, तो आप इसे note कीजिए, फिर हम चलते हैं next element of symmetry पर, तो चलिएडिये students, अब हम understand करते हैं axis of proper rotation को, जिसे हम rotation axis of symmetry और simply axis of symmetry भी बोल देते हैं, basically rotation axis of symmetry या simply axis of symmetry को हम कुछ इस तरीके से define करते हैं, कि वो एक imaginary line है, जो crystal के through pass कर रही है, कुछ इस तरीके से अगर हम crystal को rotate करें about this line, तो हमारे पास exactly same appearance, more than once दिखाई दे, एक complete rotation में, complete rotation का मतलब जब हम उसे पुरा 360 पर rotate करें, यही बात हमने आपको यहां समझाने की कोशिश की है, the rotation axis of symmetry और simply called the axis of symmetry, is defined as the imaginary line passing through the crystal, such that when the crystal is rotated about this line, exactly similar appearance occurs more than once in one complete rotation, that is in a rotation through 360 degree, अब इस base पर कि हमारे पास similar appearance, कितने times आई एक complete revolution में, उसके base पर हम define करेंगे, fold axis of symmetry को की two fold होगी, या हमारे पास three fold होगी, four fold होगी, या six fold होगी, आई ये पहला देखते हैं, if the similar appearance occurs twice, in one complete revolution, the axis is called two fold axis of symmetry, और a diet axis, अब मान लीजिए, ये वो axis of proper rotation है, अब हम इसके around crystal को, एक complete revolution दे रहे हैं, यानि 360 से rotate कर रहे हैं, और उस crystal की similar appearance, twice आ गई, एक complete rotation में, तो हम बोलेंगे, कि वो axis जो है, ये वाली axis, वो two fold axis of symmetry है, या diet axis है, इसी तरीके से, अगर हम इस imaginary line के around, हम crystal को revolution में लाएं, यानि revolve करें, उसे 360 डिगरी में, और हमारे पास similar appearance, three times आ जाए, यानि thrice हो जाए, मतलब हर 120 डिगरी के बाद, एक similar appearance 120 पर आई, फिर next similar appearance next 120 पर, और हमारे पास जो third similar, जो हमारे पास ये appearance है, वो next 120 पर, यानि total 360 का revolution हो गया, तो हमारे पास जो ये axis होगी, इससे हम बोलेंगे, three fold axis of symmetry, और जो axis होगी, वो होगी triad axis, इसी तरीके से, अगर इस imaginary line के around, हम crystal को revolve करवाएंगे, through 360 डिगरी, अगर हमारे पास जो similar appearance है, वो four times आ गई, यानि हर 90 डिगरी के बाद, एक similar appearance, पहले 90 पर, फिर दूसरे 90 पर, फिर तीसरी इसी तरीके से, fourth similar appearance, fourth 90 पर, total हमारे पास हो गया 360, तो हमारे पास जो एक्सिस होगी, इसे हम बोलेंगे, four fold axis of symmetry, या हम बोलेंगे, tetra axis, tetra axis, इसी तरीके से, अगर हमारे पास, हम crystal को, इस imaginary line के around, crystal को rotate करेंगे, या revolve करवाएंगे, through 360 डिगरी, और हमारे पास similar appearance, six time आ जाती है, यानि after every 60 degree, तो हमारे पास जो एक्सिस होगी, इसे हम बोलेंगे, six fold axis of symmetry, या फिर hexade axis, तो ये तो हो गया हमारे पास, axis of proper rotation, और कब हम two fold, three fold, four fold, six fold बोलेंगे, उसके बारे में, आप note बना कर के लिकिएगा, क्या, यानि हमारे पास, जो type of rotation हमने की है, जिसकी वज़े से, हमारे पास equivalent configurations आई है, उस rotation को ये बोल रहा है, proper rotation, और जो axis है, इसे बोल रहा है, proper rotation axis, that's why we use the word, axis of proper rotation, I feel axis of proper rotation का, तो आप इसे note कीजिए, फिर हम चलते हैं, हमारे next element of symmetry पर, तो चलिए dear students, अब हम understand करते हैं, rotation, reflection, axis of symmetry को, ध्यान से सुनिएगा dear, अगर हम, molecule, या crystal की rotation करें, about an n-fold axis of proper rotation, और उसके बाद, उसकी reflection लें, एक plane, जो की perpendicular है, axis के, तो जो axis होगी, उसे हम बोलेंगे, n-fold rotation, reflection, axis, और जो नई configuration हमें मिलेगी, वो बिल्कुल identical तो नहीं होगी, original से, बट उसका enantiomorphous होगा, क्या कहना चारहों, पहले read करें, फिर explain करता हूँ, अब देखे हमारे पास, ये axis of rotation है, और ये एक plane है, जो इसके perpendicular है, मालीजे, ये वो plane है, और ये axis of rotation है, जो इसके perpendicular है, अब देखे, ये 7 type हमारे पास बना हुआ है, हमने इसको 180 degree rotate किया, तो हमारे पास ये बन गया, उसके बाद हमने इसकी reflection ली, इने plane, perpendicular to the axis of rotation, तो वो कुछ इस तरीके से आया, आप देखे, हमारे पास जो नई configuration है, वो identical तो नहीं है, बट enantiomorphous है, ये हम बोलेंगे, I think आप फील आ गया होगा, rotation, reflection, axis of symmetry का, तो आप इसे note करें, फिर हम चलते हैं, हमारे next element of symmetry पर, तो चलिए dear students, अब हम understand करते हैं, rotation, inversion, axis of symmetry का, बहुती simple है, basically यहाँ पर, जब हम molecule या crystal की rotation करते हैं, और उसके बाद inversion करते हैं, उसका through the center of symmetry, तो हमारे पास जो axis होती है, उसे हम बोलते हैं, n-fold rotation, inversion axis, और जो हमारे पास नई configuration मिलेगी, वो identical तो नहीं होगी, लेकिन वो enantiomorphous होगी, जैसा कि हमने इसे पिछले वाले case में देखा, यही बात हमने यहाँ लिखी है, when the rotation of a molecule, और crystal is followed by inversion, through the center of symmetry, the axis is called, n-fold rotation inversion axis, the new configuration obtained, is not identical, but is enantiomorphous, example देखे, यह seven type का कुछ हमारे पास crystal है, इसकी rotation की through 180 degree, और उसके बाद inversion किया through center of inversion, यह center of symmetry, और यह हमारे पास axis of rotation है, तो हमारे पास देखे, जो यह configuration मिली है, यह identical तो नहीं है, लेकिन enantiomorphous है, तो यह है हमारे पास rotation inversion, axis of symmetry की कहानी, आप note डाल कर लिखिएगा, आए पहले read करते हैं, फिर मैं आपको explain करता हूँ, the above two types of rotation, that is rotation reflection and rotation inversion, which gave enantiomorphous configuration, are called improper rotation, and the axis are called improper rotation axis, की हमने अभी जो fourth और fifth पड़ी है, यानि rotation reflection और rotation inversion, axis of symmetry, तो आप देख सकते हैं, वहाँ पर हमारे पास enantiomorphous configuration मिल रही है, तो इसी वज़े से हम जो rotation बोलते हैं, इसे improper rotation बोलते हैं, और जो हमारे पास axis होती है, उसे हम बोलते हैं, improper rotation axis, तो it is all about elements of symmetry, एक बास summarize करते हैं, पूरे lecture को, की हमने क्या क्या किया, सबसे पहले हमने समझा, हमारे पास हम इस lecture में 5 types of elements of symmetry पढ़ने वाले हैं, जिनमें सबसे पहले हमने plane of symmetry देखा, then हमने देखा center of symmetry को, then हमने देखा axis of rotation को, then हमने देखा rotation, reflection axis of symmetry को, उसके बाद हमने अब पढ़ा rotation inversion axis of symmetry को, hopefully lectures आप के लिए कफी beneficial हो रहे होंगे, आप अपनी feedback हमें comment section में जरूर दें, और इन lectures को अपने friends के साथ जरूर शेयर करें, ताकि उन्हें भी इन lectures का benefit मिल सके, तो चलिए till next video, keep learning, keep growing.